वेलकम टू माई चैनल मोई सर्स लेक्चर बच्चों आज में आप लोगों के लिए एपी जो क्लास 10 से आपका फिफ्ट चेप्टर एंसी आर्टी में उस एपी से exercise 5.2 का question number 12 लेके आया हूं इससे पहले मैंने जो questions से upload कर दी है 11 तक आप मेरी playlist में देखिए इसमें मैं आपको 12, 13, 14, 15 आगे तक जो exercise को पूरा कराऊंगा देखें यहाँ पर क्या दिया हुआ है two APs have the same common difference आपको दो AP दी है जिनका same common difference यह निकि D same है जिनमे the difference between their hundredth terms is hundred उनके सौवे जो terms है hundredth जो terms है उनके बीच का जो difference है वो hundred है तो बताईए उनके thousand जो terms होंगे one thousandth जो terms होंगे उनके बीच में क्या difference होगा बच्चों आपको यह बताना है तो सबसे पहले AP का concept में आपको जैसा बता चुका हूँ फिर भी अगर किसी को नहीं पता है तो आप मेरी playlist में देखें introduction में मैं सब कुछ दे चुका हूँ आपको सबसे पहले हम क्या करेंगे एक काम करते हैं वैसे तो हमें यहां पर common difference same दिया हुआ है पर फिर भी दो AP है तो दो AP के common difference है तो difference के बारे में बात में बात कर लेंगे जो हमें given है उससे related बात करते हैं the difference between their hundredth term बच्चों आपको यह पता हुगा nth term को कैसे लिखते हैं सबसे पहले मैं वही formula लिख देता हूँ an is equal to जो nth term का formula होता है a plus n minus 1 into d आप सब जानते हैं अब question आपको क्या कह रहा है उनके 100 टर्म का difference यानि कि a hundred minus a hundred लेकिन dash लगा लो यह आपको hundred दिया हुआ है द्वारा से समझिएगा उनके जो hundredth terms हैं मतलब a hundred ठीक है ऐसी तो denote करेंगे लेकिन क्योंकि इसमें दो AP अलग अल hundred लिख लिए एक को a-100 लिख लिए यह AP अलग है तो इसको denote करने का तरीका अलग कर दिया है ठीक है इनका जो difference है difference का मतलब minus 100 दिया हुआ है तो हम मैं थोड़ा सा यहां से अगर यह formula यूज करूं तो a plus 100-1 into d minus बच्चों minus का minus अब इस वाले को bracket में रखेंगे क्या आएगा a dash plus 100-1 into d अब आप कहेंगे सर यह कैसे देखिए जब यह AP अलग है तो इसका first term भी अलग होगा तो a dash होगा अचा इसमें 100 ही terms है तो इसमें तो कोई change नहीं हाएगा और इन दोनों AP's का common difference क्योंकि उपर same है तो अगर इसका d है तो मैंने इसका भी d रखना है ठीक है चलो 99d minus a dash minus 99d is equals to 100 बच्चों a dash plus 99d बचता लेकिन minus खुलते ही यह minus का हो जाएगा ब्रैकेट ओपन होगा न तो minus हो जाएगा यहां से 99d से 99d कट जाएगा और मेरे पास आ जाएगा a minus a dash is equals to 100 जिसे मैं equation number 1 माल लूँगा और तो वह तरीका नहीं है अब मुछ से पूछा क्या है difference पूछा है हमसे thousand terms का मतलब a thousand minus a dash thousand यह हमसे पूछा गया है ठीक है thousand term का difference क्या करेंगे खोलिए जरह इसे a plus thousand minus 1 into d minus a plus thousand minus 1 into d dash sorry d तो same आएगा यहाँ पर a dash आएगा वह उन्हें उल्टा लिख दिया a thousand dash है दूसरी एपी है तो a dash आएगा लेकिन d same है दोनों का ठीक है जब इसे solve करेंगी तो बच्चों a plus 999d a को 9 लगा दिता हूँ minus a dash minus 999d तो यहां से यह cancel हो जाएगा और यह answer a minus a dash बचेगा इसको solve करके लेकिन इसकी value तो मैंने first term से निकाल लखी है फर्स्ट equation में कितनी hundred तो बच्चों final जो answer होगा वो इसका क्या आ जाएगा hundred आ जाएगा क्योंकि आप आगे लिख देंगे from equation 1 मैंने a minus a dash की value निकाल लखी है hundred जो मैं आपे फिर से put कर दूँँगा तो इनका difference आ रहा है hundred देखें स्ट्रेंट्स यह मैं आप लोगों के लिए 13th question यहां पर लिख दिया है how many three digit numbers are divisible by seven कितने three digit numbers होंगे जो seven से divisible होते हैं तो उसके लिए हम क्या करेंगे सबसे पहले हमें three digit numbers पता होने चाहिए कहां से चालू होते हैं हमारे पास AP होनी चाहिए ठीक है three digit numbers जो start होते हैं वो hundred से होते हैं और 999 पर खतम हो जाते हैं लेकिन बच्चों क्या hundred जो होता है वो seven से divisible होता है पहला three digit number ऐसा कौन सा होता है जो seven से divisible होता है one zero five seven से divisible होता है तो बच्चों सबसे पहले आप इस question के लिए लिखेंगे the AP is one zero five one one twelve one one two मतलब one one nine ऐसे करके हम end up to so on जाएंगे ठीक है ऐसी तो चलेंगे seven seven का difference है कहां तक पीछे nine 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 होता है लेकिन क्या nine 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 divisible होता है seven से मेरे असाब से तो नहीं होता है लेकिन बाकी में आपको करने का तरीका बता देता हूं जब हम divide करेंगे seven one zero seven twenty nine seven four zero twenty eight seven two zero fourteen तो बच्चो कित्ता बच रहा है remainder five यानि कि अगर मैं इस nine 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 में से इस remainder five को minus कर दूँ तो मुझे पता चल जाएगा कि वो कौन सा number है जो seven से divisible होता है मतलब nine nine four minus करके तो last का जो बच्चो नंबर रहेगा वो यहाँ पे रहेगा nine nine four ऐसे करके सबसे पहले आपको AP निकाल ल मैं एक formula भी जानता हूँ AN is equals to होता है A plus N minus one into D ठीक है यहाँ पे हमें AN कितना दिया है 994 A कितना दिया है 105 N की value मुझे निकालनी है और D की जगे मुझे 7 दिया है how many का मतलब number of terms 105 इदर जाके minus होगा 889 बचेगा बच्चों ठीक है 889 बचेगा न यहाँ पे जाके G 7 से इसे divide कर लीजे कितने times हो रहा है 1 2 7 तो बच्चों N की यहाँ पे value आ जाएगी 128 क्यों क्योंकि minus का 1 है इधर जाके क्या हो जाएगा plus का हो जाएगा तो हमें पता चलिए कि 7 से divisible होने वाले 3 digit जो numbers होते है 128 देखिए बच्चों मैंने question number 14 लिख दिया है यहाँ पे आपको पूछा गया है how many multiples of 4 lie between 10 and 250 दस और 250 के बीच में ऐसे कितने 4 के multiples आते हैं then आपके पास सबसे पहले AP होनी चाहिए बच्चों the AP is 10 4 से divide होता है नहीं 11 9 12 yes यानि कि AP जो start होगी वो 12 से चालोगी क्योंकि 12 जो होता है वो 4 का multiple होता है 4 से divide होता है और 10 और 250 के बीच में भी आना चाहिए चलिए 12 के बाद कौन सा 16 16 के बाद 20 ऐसे करके AP आगे बढ़ेगी लेकिन कहां तक क्या 254 से divide होता है नहीं 249 नहीं होता 248 हा होता है तो हम last वाला जो हमारा time रहेगा बच्चों वो रहेगा 248 आप divide करके देख लीजे 248 4 से आराम से divide हो जाता है 62 times है ना चलो हमारे पास में यहाँ पर A है 12, D है हमारे पास में 4 और A N है बच्चों 248 ऐसे सारी चीज़ें लिखा करिए आप फिर formula लिखा करिए ताकि आपको board में इसी पर number मिलते है आदा माक्स मिलता है formula का ठीक है A N is equals to A plus N minus 1 into D A N की जगए 248 A की जगए 12 minus यहाँ पर आपका 4 12 minus हो जाएगा कित्ता बच्चेगा 236 is equals to N minus 1 into 4 4 से इसे डिवाइड कर दीजे 4 से कित्ते बार हो जाएगा 4 5,020 36 4,9,036 N minus 1 तो N की value आजाएगी 60 सही है ऐसे करके यानि कि N का मतलब 60 ऐसे 60 number होते है जो 4 के multiples भी होते है और 10 और 250 के बीच में lie करते है देखें students यह मैंने आपका question number 15 लिख दिया है यहाँ पे आपको बोला है for what value of N बताइए N की वो क्या value होगी जिसके लिए the Nth terms of two APs आपको दो AP दिया है 63,65,67 and so on दूसरी AP है 3,10,17 and so on are equal बताइए इन दोनों APs के लिए कौन सी वो N की value होगी जिनके इनके Nth terms जो होगे वो equal होंगे ठीक है Nth terms तो बच्चों हमें N की value find out करनी है Nth terms हमको equal बोला हुआ है तो मैं लिख लेता हूँ AN is equals to A dash N ठीक है AKP मैंने AN माल ली AKP का last term मैंने A dash से denote कर दिया दोनों AP अलगे न फॉर्मला क्या होता बच्चों A plus N minus 1 into D और इसका A plus N minus 1 into D dash भाईया देखो N तो सेम र बोल रखा है for what value of N N की वो क्या value होगी जिनके लिए इनके Nth terms सेम होंगे लेकिन A और D में फर्का जाएगा ठीक है दोनों AP का पहली वाली AP के लिए बच्चों A क्या है 63 N मुझे निकालना है पहली वाली AP का D क्या है 65 में से अगर 63 गया तो 2 बचेगा ठीक है A dash क्या है दू अब इसे solve करेंगे भाई यह वीडियो अच्छी लगे तो like भी कर दीजेगा 63 प्लस 2N माइनस 2 3 प्लस 7N माइनस 7 बच्चों 63 में से 2 गये तो 61 प्लस 2N यहां 3 में से 7 गये तो 7N माइनस का 4 माइनस 4 भी तो बचेगा 7N बच्चों यह 2N इदा ले जाईए और इस माइनस 4 को इदा ले आईए तो माइनस 4 तो इदा आके प्लस का हो जाएगा और 2N जो है उदर जाके वो negative हो जाएगा तो यह तो बचेगा 5N और यह बचेगा 65 तो N की value जो आजाएगी वो आजाएगी आपकी 13 यानि कि 13th term इन दोनों AP's का जो 13th term होगा वो वाला term होगा जिसके लिए जो है यहाँ पर इनके दोनों के Nth term जो होगे वो same होगे तो आपको I hope इसमें समझ में आ गया होगा देखे बच्चों मैंने 16th question लिखा हुआ है question आपसे कह रहा है find the AP whose third term is 16 आपको वो AP बतानी है जिसका third term 16 हो और 7th term exceeds the 5th term by 12 ठीक है तो आपको given क्या बच्चों सबसे पहले हम given लिखेंगे 7th term मतलब A7 बच्चों जब भी आपको यह exceed word देखेंगे आप exceed का मतलब माइनस लगा लिजेगा exceed का मतलब जादा होता है तो बड़े मैंसे छोटे को माइनस करते हैं जादा में ठीक है subtraction लगाते है 7th term बड़ा है इसके 5th term से यानिकि A5 कितना बड़ा है by 12 यानिकि is equals to 12 ठीक है यह आपकी दूसरी बनेगी यह पहली तो बच्चों पहले मैं first equation को solve कर रहा हूं AN का formula A plus N minus 1 into D होता है तो A3 का formula हो जाएगा A plus 3 minus 1 into D is equals to 16 तो solve हो के आ जाएगा A plus 2D is equals to 16 इसे अगर हम solve करते हैं A7 को तो बच्चों A plus 7 minus 1 into D minus A5 को bracket में लिखता हूं A plus 5 minus 1 into D is equals to 12 ठीक है यहाँ पर हो जाएगा A plus 5 minus 1 into D तो यहाँ पर A plus 6D minus A plus 4D is equals to 12 सही बच्चों 5 minus 1 into 4 तो यहाँ से मैं अगर इसे खोल दूंगा तो A plus 6D minus A minus 4D is equals to 12 A से A cancel हो जाएगा 6D में से अगर 4D गया तो 2D बचेगा और यहाँ पर जो D की value आ जाएगी वो आ जाएगी 6 क्योंकि 2 से डिवाइड हो जाएगा तो D की value आ जाएगी क्या 6 अब D की जो value आई है उसे आप बच्चों यहाँ पुट कर दीजे फर्स्ट equation में पुट D is equals to 6 in equation first क्या दिया है A plus 2D is equals to 16 A plus 2D की जगह आपने क्या रख दिया 6 is equals to 16 A plus 12 is equals to 16 तो बच्चों A की value आ जाएगी 4 यहां से आप सबने देख लिया होगा कैसे मैंने solve किया हुआ है 2D बचा और उसके बाद मैं हमने जो है यहाँ पे जो D की value आई थी 6 उसको हमने first equation में यहाँ पर put कर दिया ठीक है तो A की value आ गई 4 अब हमसे पूछा क्या है find the A P आप लिखेंगे therefore the A P is बच्चों A P की standard form मैंने क्या बताई थी A, A plus D, A plus 2D, and so on ठीक है A की जगे तो आ जाएगा 4, 4 plus D की जगे रखेंगे 6 फिर रखेंगे 4 plus 2 into 6 and so on तो बच्चों यह आ जाएगा 4 यह 10 यह 2 6 आ 12 और 4 16 and so on तो ऐसे करके आपकी पूरी की पूरी जो है A P आगे बढ़ेगी तो आपकी A P ऐसे निकालते है A P जब भी बच्चों आपको निकालनी हो समझ जाईए आपके पास में A होना चाहिए और D होना चाहिए A और D निकाल लिया तो आप उसके बाद में standard form लगाएंगे और यहाँ पे आप A P को निकाल लेंगे ठीक है? Question No.16 हो गया यह वाला देखे बच्चों यह 17th question मैंने यहाँ पे लिख दिया है Question कहरा है find the 20th term from the last term of the A P आपको एक A P दिया है इस A P में आपको पीछे से last से 20th term find out करना है ठीक है? देखे सबसे पहले students हम given लिखेंगे हमें A दिया हुआ है 3 हमें D दिया हुआ है 5 और हमें An दिया हुआ है 253 चाहिए ना? A 3 दिया हुआ है D का मतलब कैसे निकालते हैं D? 8-3 यानिकि 5 और last term दिया हुआ है 253 अब देखे बच्चों इसके लिए मैंने आपको एक direct formula बताया था जैसे हम nth term निकालते हैं nth term from the last term इसके लिए मैंने आपको directly formula बताया था कि अगर पीछे से last term से हम कोई भी nth term निकालते हैं आगे के लिए तो उसका formula होता है l-n-1 into d अब आप कहेंगे sir l क्या होता है तो इससे अच्छा मैं an लिख देता हूँ ठीक है? इससे अच्छा मैं an लिख देता हूँ बच्चों an का मतलब last term होता है और l का मतलब भी last term होता है l जो है वो rs अगरवाल में एक जो डिनोट करने के लिए तरीका है an को डिनोट किया आया था l से तो चलिए an की जगे हम formula लगा लेंगे 253 an की जगे तो 253 रख दिया minus an की जगे बच्चों आपको कौन सा निकालना है अच्छा मैं आगे language लिख देता हूँ मुझे 20th term निकालना है पीचे से निकालता है तो पूरी language लिखते है 20th term from the last term तो बच्चों an की जगे तो 253 आ गया और n की जगे जो है जो term निकालते हैं वो लेते हैं तो n की जगे आ जाएगा 20 minus 1 और d की जगे हमें यहापे कितना दिया हुआ है 5 दिया हुआ है ठीक है तो यह हो जाएगा 253 minus 19 into 5 तो 253 minus का आ जाएगा बच्चों यह 95 19 into 5 95 होता है जब 253 में से 95 minus करेंगे तो कितना आ जाएगा 158 आ जाएगा मैं एक बार फिर भी चेक कर लेता हूँ वैसे तो मुझे पता है सही आएगा लेकिन फिर भी आपको करके भी दिखाएता हूँ 13 में से 5 गया 8 14 में से 9 गया तो जी 158 तो बच्चों इसका जो answer रहेगा वो क्या रहेगा 158 यानि कि पीछे से अगर आप इसमें 20th term निकालेंगे तो आपको मिलेगा 158 देखे बच्चों मैंने एक question number 18 था आप लोगों के लिए लिख दिया है यहाँ पे question दिया हुआ है the sum of the 4th and the 8th terms of an AP is 24 बच्चों बहुत important question है बहुत ज़्यादा important question है exams में इसके आने के बहुत ज़्यादा chances रहते हैं आपको बोला हुआ है कि जो एक AP है उसके 4th और 8th terms का जो sum है वो आपको 24 दिया हुआ है and the sum of 6th and 10th terms is 44 और उसके 6th और 10th term का जो sum है वो 44 दिया हुआ है find the first 3 terms of the AP AP के पहले 3 terms बताईए क्या होंगे अब देखे सबसे बड़ी चीज क्या है इसमें कुछ बच्चे बहुत गलती करते हैं वो क्या सोचते है कि इन्हें sum दिया है तो वो SN का formula लगा लेते हैं SN का formula जो sum of n terms of AP होता है n upon 2 2a plus n minus 1 into d बच्चों इसमें वो नहीं लगेगा आप confused नहीं हों इस sum का मतलब sum of n terms नहीं दिया है इस sum का मतलब आपको addition वाला sum की बात कर रहा है sum of addition किस-किस का addition 4th term और 8th term का उस AP के 4th और 8th term का जो sum दिया है तो चलिए starting कैसे करेंगे given आपको A4 plus A8 इन दोनों का sum दिया हुआ है 24 ऐसे करके समझ में आ रहा है sum की बज़ए से addition आ गया किस-किस का 4th और 8th term का 4th term A4, 8th term A8 और कितना दिया है 24 पहले बच्चों मैं इसे solve कर लेता हूँ दूसरी equation में बाद में बनाऊँगा AN का formula होता है A plus N minus 1 into D तो इस साबसे A plus 4 minus 1 into D और ये हो जाएगा A plus 8 minus 1 into D is equal to 24 सहुझ में आ रहा है सभी को A और ये कितना हो जाएगा बच्चों 2A यहां से ये 4 minus 1 यानिकि 3D बचेगा और यहां से 8 minus 1 7D 7D और 3D टोटल हो जाएगे 10D is equal to 24 this is equation number 1 again अब क्या करेंगे आपको अब दिया हुआ है 6th और 10th term का जो है sum यानिकि A6 और A10 6th और 10th term का जो sum है वो 44 है मतलब A plus 6 minus 1 into D plus 10th term के लिए A plus 10 minus 1 into D is equal to 44 बच्चों A और A फिर से 2A आ जाएगा यह 6 minus 1 आपका 5D यह 9D टोटल हो जाएगा 14D ठीक है 9 और 5 14D यह आपका आजाएगा equation number 2 अब आप क्या करेंगे solve equation 1 and 2 फैली और दूसरी equation को solve करेंगे आप ठीक है किस से 2A plus 10D is equal to 24 पैली equation यह दिये दूसरी आपको 2A 2A plus 14D is equal to 44 यही तो दियो हुई है बच्चों चलिए अब देखें यहाँ पर elimination आप सबने सीखा हुआ है मैंने subtraction किया sign change कर दिये इससे cancel हो जाएगा 10D मैंसे अगर 14D जाएगा तो यह बचेगा minus का 4D और यह बचेगा minus का 20 24 मैंसे अब 44 जाएगा D की value आजाएगी आपकी कितनी 5 D की value 5 आने के बाद मैं आप इसे कहीं भी put कर दीजे बच्चों first मैं put कर देता हूँ है ठीक है put D is equal to 5 in equation 1 पहली equation में D की value 5 पुट करूँगा मैं तो 2A plus 10 into 5 is equals to 24 तो बच्चों यह हो जाएगा 2A plus 50 is equals to 24 यह हो जाएगा 2A is equals to minus का 26 और A की value आजाएगी minus का 13 सही है बच्चों आपसे जो इसना पूछा है वो आपसे पहले 3 terms पूछा है और आप AP के पहले 3 terms जानते हैं कि AP के 3 terms क्या होंगे आप लिखेंगे the first 3 terms are क्या होते हैं A, A plus D, A plus 2D यही तो होते हैं अच्चों 3 term A की जगह है तो सीधा सीधा minus का 13 आजाएगा minus 13 plus D की जगह है आपका आजाएगा 5 यह आजाएगा minus 13 plus 2 into 5 ठीक है यहनिके minus 13 यह बचा minus का 8 2 5s are 10 10 वैसे minus 13 यहनिके minus के 3 तो यह पहले 3 terms आपके यह आजाएगे पूरी AP पूछी होती तो ends वोन लगाके और आगे बढ़ा देते समझ में आगया तो I hope आपको यह वाला question बिल्कुल कलियर हो गया होगा 3 terms पूछेते हैं और बहुत important question है ठीक है जब भी ऐसा question मिले दो एक question बनानी है solve करना है AD निकालना है answer निकालना है लेकिश ट्रेंट्स मैंने 19th question लिख दिया यहाँ पे 19th में आपको बोला है सुबबर आओ started work in 1995 कोई सुबबर आओ है उन्होंने 1995 में अपना work start किया था at an annual salary of rupees 5,000 5,000 रुपे उन्हें जो है साल की salary मिलती थी ठीक है उसके बाद उन्होंने बोला है and received an increment of rupees 200 each year और उन्हें 200 रुपे हर साल बढ़ जाया करती थी उनकी salary 5,000 के बाद में 5,200, 5,400, 5,600 ऐसे बढ़ जाया करती थी 2,200 रुपे बताए किस साल में उनकी salary 7,000 हो जाएगी ठीक है तो बच्चों आपको यहाँ पे जो first है A है वो 5,000 दिया है जो given है A 5,000 दिया है increment बच्चों 200 हो रहा है यानिकि वो आपको D दे दिया है बढ़ रहा है न एक constant rate से बढ़ रहा है 200 रुपे तो वो आपका D हो गया और 7,000 finally पहुचेगी यानिकि यह आपका A N दे दिया है आपसे number पूछा है किस साल में यानिकि number of year आपको बताना है कौन से number में तो A N is equal to A plus N minus 1 into D यानिकि 7,000 is equal to 5,000 plus N minus 1 D की जगे आजाएगा 200 5000 इदर जाके minus हो जाएगे तो 2,000 बचेगा और बच्चों 200 से जब divide करेंगे तो 10 आजाएगा और N की value यहां से निकल के आजाएगी 11 यानि कि 11th year वो year होगा वो साल होगा 11 साल जिसमें सुबबाराओ की जो income है वो 7,000 पहुँच जाएगी salary जो है साल की ठीक है तो बच्चों ये पूरी exercise 5.2 खतम हो गई इसके बाद एक 20th question और भी है रामकली जो भी है लेकिन वो question बिल्कुल सेम है इसी की तरह है बिल्कुल सेम तो आप उसे कर लेंगे मुझे पूरी उम्मीद है तो आपकी ये 5.2 exercise AP की पूरी खतम हो गई अगर आपको अच्छी लगी हो ये वीडियो समझ में आई हो मैं अपने कुछ pages का link दे दूँगा जहाँ आप मुझे join कर सकते हैं और प्लीज वीडियो को like करना न भूले like जरूर करें thank you so much